मैं राजेश स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल medistar पर। आज की वीडियो में हम बात करेंगे बेसिकली कान के बाहरी भाग में bacterial इन्फेक्शन होने का क्या इलाज दिया जाता है, ठीक है। किसी को जो है बाहरी कारण में, ठीक है, कान के बाहरी भाग में, ठीक है, समझ रहे हो, वहाँ पे अगर कोई bacterial इन्फेक्शन हो जाए तो देखेंगे कारण क्या होता है, लक्षण क्या होता है, इलाज क्या दिया जाएगा, ठीक है। सबसे पहले कारण होता है bacterial इन्फेक्शन, ठीक है। बेसिकली इसको ओटाइटिस एक्सटर्ना बोला जाता है, जो बाहरी भाग में इन्फेक्शन होता है, ठीक है, वो ओटाइटिस एक्सटर्ना, ठीक है। वायरल इन्फेक्शन इसके कारण भी हो सकता है, बाहरी कान में फुंसी वगैरह हो रही है या फिर बाहरी कान पर रगड़ लगा है तब भी जो है ओटाइटिस एक्सटर्ना हो सकता है, ठीक है। सिंपल सी बात है। अब कुछ लक्षण दिखेगा, कान में दर्द होगा, बेसिकली कान में सीवियर पेन हो सकता है, मतलब ज़्यादा दर्द हो सकता है, ठीक है। अब क्या है, कान में भारीपन लगेगा, भाई जाहिर सी बात है जब दर्द होगा तो भारीपन लगेगा ही, सूजन आ सकती है, समझ रहे हो, कान में सूजन आ जाएगी बाहरी भाग में जो कि दिखाई देता है। तो ये सब कुछ लक्षण देखते हैं, अगर ऐसे लक्षण दिख रहे हैं तो तुरंत ही आप जो है Treatment चलाएंगे। इसमें एंटीबायोटिक्स देना होता है। अगर सीवियर इन्फेक्शन है तो सेफ्ट्रिएक्सोन का एक ग्राम का इंजेक्शन जो है आईवी किया जाता है दिन में एक, ठीक है। अगर ज़्यादा इन्फेक्शन नहीं है तो एमॉक्सिसिलिन पाँच सौ एम जी का कैप्सूल सुबह शाम एक एक गोली जो है दी जाएगी, ठीक है। दर्द वगैरह कंट्रोल करने के लिए टैबलेट आता है डाइक्लोपैरा, जिसमें डाइक्लोफेनेक पैरासीटामॉल का कॉम्बिनेशन होता है, सुबह शाम एक एक गोली देनी चाहिए, ठीक है। ओटोजेसिक ड्रॉप आता है, दो बूंद तीनों टाइम डलवाएंगे कान में, जिससे दर्द वगैरह कंट्रोल रहेगा। सूजन वगैरह को कम करने के लिए टैबलेट आता है प्रेडनिसोलोन पाँच एम जी, इसको सुबह शाम दिया जाता है, ठीक है। प्रेडनिसोलोन को सुबह शाम एक एक गोली देंगे तो आराम मिलता है। अब गैस वगैरह ना बने उसको कंट्रोल करने के लिए सिलाक डेढ़ सौ एम जी का टैबलेट आता है, सुबह शाम एक एक देंगे, पाँच दिन तक ये Treatment देंगे। यहाँ जो भी Treatment बताया जा रहा है सर फाइव डेज चलाएंगे तो ओटाइटिस एक्सटर्ना में आराम मिलेगा। सो अभी आपको क्लियर हुआ होगा, फिर भी कोई डाउट है तो पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर सकते हैं, चैनल पे पहली बार विजिट किए हो तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। सो दोस्तों आज की इस छोटी सी वीडियो में बस इतना ही था।